रामलला की प्राण प्रतिष्ठा आयोजन का आज दूसरा दिन है। प्राण प्रतिष्ठा से जुड़ी पूजन विधि शुरू हो चुकी है। 18 जनवरी को गर्भगृह में मूर्ति स्थापित की जाएगी, यानी कि आज 17 जनवरी है, कल गर्भगृह में मूर्ति स्थापित की जाएगी। ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। प्राण प्रतिष्ठा की पूजन विधि 21 जनवरी तक चलेगी, बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। जहां पर 16 तारीख से पूजन विधि शुरू की गई थी, 21 तारीख तक ये प्राण प्रतिष्ठा की पूजन विधि चलेगी। आज 17 तारीख यानी कि दूसरा दिन है और आज कलश यात्रा निकाली गई है। और अगर आने वाले दिन की बात करें तो 18 जनवरी को गर्भगृह में रामलला पधारेंगे और 21 जनवरी तक प्राण प्रतिष्ठा की पूजन विधि चलने वाली है। 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होना है। आज रामलला की मूर्ति का परिसर प्रवेश कराया जाएगा। ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर परिसर में रामलला की मूर्ति को प्रवेश कराया जाएगा, पूरे परिसर का रामलला भ्रमण करेंगे और फिर 18 जनवरी को गर्भगृह में पधारेंगे। 18 जनवरी को तीर्थ पूजन, जल यात्रा, जलाधिवेश, गंधाधिवेश कराया जाएगा। वही अगर 19 तारीख की बात करें तो 19 तारीख को औषधाधिवेश, केसराधिवेश, धृताधिवेश और ध्यानाधिवेश। वही 20 तारीख की अगर बात करें तो 20 तारीख को शंकराधिवेश, फलाधिवेश, पुष्पाधिवेश पूजन यहाँ पर होने वाला है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता के के शुक्ला हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। के के, जिस तरीके की तस्वीर हमने अपने दर्शकों को दिखाई कि कल से कार्यक्रम की शुरुआत हो चुकी है और आज महिलाएं अपने सिर पर कलश लिए नजर आई है, किस तरह का कार्यक्रम आज के लिए आयोजित होना है, क्या-क्या आज होने वाला है, विस्तार से हमारे दर्शकों को बताइए।
जी दिव्या जी, आपको बता दें कि प्रभु रामलला के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जो भूमि पूजन की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, ट्रस्ट के अध्यक्ष अनिल मिश्रा द्वारा अनवरत सात दिनों तक यह पूजन किया जाएगा और पूरा विधि विधान नियम से उसी के मद्देनजर रखते हुए प्रभु रामलला के राम पथ पर ऐसा नजारा देखने को मिला है दिव्या जी की महिलाएं रंग बिरंगी साड़ी पहन करके और प्रभु रामलला के कीर्तन भजन करते हुए कलश यात्रा निकाले हैं और लगातार जयकारों के साथ राम नगरी में राम नाम की गूंजे सिर्फ सुनाई दे रही हैं और यह लगातार अनवरत चलता रहेगा।
हम्म। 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 हम्म।
यह भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा तक मान लिया जाए तो यह राम पथ पर कलश यात्रा निकालकर जगह जगह अनुष्ठान किया जा रहा है, कीर्तन भजन चल रहे हैं मठ मंदिरों पर।
जी।
और राम पथ की बात ही तो बड़ी निराली है। प्रभु रामलला जिस पथ पर चल के अपने गर्भगृह में विराजमान होंगे, उस पथ पर तो ऐसा नजारा, ऐसा दिव्य नजारा देखने को मिल रहा है कि ऐसा ऐसी सजावट कर दी गई है, ऐसा भव्य तरीके से सजावट कर दी गई है, फूलों से सजावट कर दी गई है, लगातार अक्षत और कलश यात्रा लेकर के जगह जगह फेरी कर रहे हैं लोग और महिलाएं कीर्तन भजन प्रभु रामलला के सोहर गीत भी महिलाएं गा रही हैं और लगातार यह भ्रमण अयोध्या जिले में भ्रमण किया जा रहा है।
जी। हम्म। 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 जी। जी के के, जिस तरीके से हम तस्वीर देख रहे हैं, पूरा देश इस वक्त राममय हो चुका है, लेकिन हर किसी की इस वक्त एक ही चाह है कि वो इस वक्त अयोध्या में मौजूद रहे और अयोध्या में जो सौंदर्यीकरण किया गया है, जिस तरीके से अयोध्या को स्वच्छ धाम बनाया गया है, अयोध्या जी से अयोध्या धाम बनाया गया, हर किसी की इस वक्त यही इच्छा है कि वो अयोध्या में मौजूद रहे। हालांकि भीड़ होने की वजह से लोग अयोध्या नहीं पहुंच पा रहे या फिर बहुत सारे ऐसे प्रोटोकॉल है, लेकिन आप इस वक्त अयोध्या में मौजूद हैं, किस तरह की तस्वीरें देखने को मिल रही है, आप खुद वहां पर मौजूद हैं तो क्या महसूस कर रहे हैं?
जी, आपको बता दें कि प्रभु रामलला के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर ऐसी भव्यता, ऐसी दिव्यता नजारा यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
जी।
रही प्रोटोकॉल की बात, तो यहाँ पर 17 तारीख आज है, 18 तारीख से यहाँ पर भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा होनी है, भूमि पूजन होना है।
हम्म।
जो मूर्तिकार हैं योगी राज, भगवान रामलला जब अपने गर्भगृह में विराजमान होंगे तो वह वहां पर योगी राज भी मौजूद होंगे, मूर्तिकार जो हैं।
हम्म। हम्म।
और ऐसा भव्य और दिव्य नजारा देखने के लिए लालायित है, पूरा विश्व लालायित है कि प्रभु रामलला अपने गर्भगृह में कब विराजमान होंगे।
जी। जी।
अयोध्या जिले की बात कर लिया जाए तो अयोध्या जिला में भी लगातार शासन प्रशासन और मुख्यमंत्री के अपील पर लोग अपने घर पर दिया बाती और मंदिरों की सजावट, अपने घरों की सजावट, मान लिया जाए कि हम इस बार दो दीपावली मना रहे हैं, अयोध्या में इस बार दो दीपावली मनाई जाएगी।
हम्म। हम्म।
22 तारीख को भी भव्य तरीके से लाखों दीपों से अयोध्या जगमगाएगी। यह प्रभु रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के पहले ही दिन आज से ही आगाज हो चुका है।
हम्म।
कल भी घाटों पर लाखों दीपक से अयोध्या जगमगा रही है और 22 तारीख को भी प्रभु रामलला एक बार फिर अपने गर्भगृह में विराजमान होंगे।
हम्म।
तो पूरा देश, पूरा विश्व एक बार फिर दीपावली मनाएगा।
हम्म।
अपने मंदिरों को, घरों को, दुकानों को, ऑफिस ऑफिस को सारा सजावट करेंगे और प्रभु रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में आगे बनेंगे।
हम्म। हम्म। जी क्योंकि अगर देखा जाए तो सिर्फ अयोध्या में ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में दिवाली अब दो मनाई जाएगी। एक दिवाली जो 22 जनवरी को मनाई जाएगी और वो सिर्फ इस वर्ष नहीं, लगता है कि आने वाले वर्षों में दो दिवाली देश में मनाई जाएगी, एक जो 22 जनवरी को मनाई जाएगी और एक जो नवंबर के महीने में मनाई जाती है। लेकिन अगर आज की बात करें तो आज किस तरह का कार्यक्रम है, क्योंकि आज रामलला जो है वो राम मंदिर परिसर में प्रवेश करेंगे। हालांकि जो गर्भगृह में कल वो पधारेंगे, लेकिन आज परिसर में प्रवेश करके परिसर का भ्रमण करेंगे। क्या कुछ पूरी जानकारी आपके पास है?
जी दिव्या, आपको बता दें कि अयोध्या रामलला प्राण प्रतिष्ठा को लेकर आज परिसर में प्रभु रामलला की प्रतिमा प्रवेश करेगी।
हम्म।
इसको लेकर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था इंतजाम कर दिया गया है।
हम्म।
उन्हीं लोगों की एंट्री की गई है जो ट्रस्ट के पदाधिकारी हैं।
जी।
और वही मंदिर प्रवेश में एंट्री है उनकी और अधिकारियों की, कर्मचारियों की सुरक्षा में आज प्रभु रामलला उस प्रवेश में प्रवेश करेंगे और कल गर्भगृह में वह प्रभु रामलला विराजमान होंगे। और लगातार ट्रस्ट के जो अध्यक्ष हैं, पदाधिकारी हैं, उसका पूजन का, हवन का अनुष्ठान अनवरत सात दिनों तक चलेगा और पूरी तरह से वेद मंत्रों से उच्चारित अनिल मिश्रा जो हैं ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं, लगातार अपनी पत्नी के साथ में हवन पूजन अनवरत चालू कर दिए गया है और वेद मंत्रों के साथ बड़े-बड़े ऋषि मुनि आए हुए हैं और लगातार हवन पूजन कार्य चालू कर दिया गया है।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
रही मूर्ति की बात जो प्रवेश करेगी प्रभु रामलला की, उसके लिए भी पूरा प्रोटोकॉल तैयार कर दिया गया है, कोई दिक्कत ना होने पाए। लोगों से अपील कर दी गई है कि बाहरी लोगों का एंट्री वर्जित है, क्योंकि सुरक्षा व्यवस्था को लेकर दिव्या कहीं न कहीं आ, आ, यह प्रोटोकॉल लगाया गया है।
हम्म। हम्म।
जो ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं और पदाधिकारी हैं चंपत राय द्वारा भी यह अपील लगातार किया जा रहा है कि प्रभु रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में कोई दिक्कत न होने पावे, किसी तरह का व्यवधान न उत्पन्न होने पावे, इसलिए दर्शनार्थियों के लिए और श्रद्धालुओं के लिए बड़ी-बड़ी एलसीडी चौराहों पर हर एक हर, हर एक चौराहे पर, रोडों के किनारे, मंदिर के बाहर हर प्रकार से लगा दी गई है, ताकि वहां से भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा की पूजन अर्चन हर एक प्रकार से विधि देख सकें।
हम्म। जी। ठीक है, ठीक है, क्योंकि शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए।